इस वीडियो में हम सीखेंगे कि integers क्या होते हैं integers को जानने से पहले आखको दो चीजों का पता होना चाहिए कि natural numbers और whole numbers क्या होते है natural numbers मतलब जैसे आप counting start करते हो 1,2,3,4,5,6 and so on तो natural numbers आपके वो numbers हैं जो 1 से start होते हैं counting की तरह आगे चलते जाएंगे whole numbers whole मतलब पूरा का पूरा तो कोई भी number यानि digits पूरी नहीं है 0 के बिना तो याद रखने का तरीका है whole numbers मतलब अगर आप 0 को भी include कर लो 0,1,2,3 और ऐसे सारे natural numbers plus 0 यह आपके whole numbers होते हैं अब आता है integer क्या होते हैं integer means 0,1,2,3,4 यानि पूरी counting 0 भी और उसके साथ क्या include करना है negative numbers भी यानि minus 1, minus 2, minus 3 यह जितने भी negative numbers है 0 और positive numbers यह सब मिलके एक सथ इन सब को कहते हैं integers अब यहाँ पे एक छोटी सी बात आप सीख लो कि इन integers को number line पे कैसे represent करते है तो number line एक line होती है जिसके उपर हम numbers को दिखाएंगे दर्शाएंगे जिसके center में 0 होता है और इस side इस side अगर आप जाओगे तो यह सारे positive numbers होंगे और अगर आप left side जाओगे तो सारे negative numbers होंगे तो equal distance पे आपको mark करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on ऐसे चलता जाएगा यह arrow का sign का मतलब है कि यह line कितनी भी लंबी हो सकती है ऐसे ही minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 ऐसे चलता जाएगा तो इस side सारे negative numbers शो करना है यह 0 है center में और यह सारा है आपका positive numbers इस पूरे को कहते है number line और यह जो मैंने show किया है वो सारे integers